दे तो कुछ भी नहीं रहे। जो देते तो प्रधानन के देते वे खाए पी जाते, हमें लोगों को क्या मिलता। ऐसा तो मुश्किल विश्वास तो नहीं, घी रोटी खवाएँगे और जब काम निकल जाता तब अपना काम निकाल लेते, फिर लात मार देते।
नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम है श्रेया गुप्ता और आप देख रहे हैं One World News और आज हम आ चुके हैं ओखला इंडस्ट्रियल एरिया में।
चलिए अब जानते हैं कि एक महिला को सरकार से क्या उम्मीदें हैं, एक महिला होने के नाते क्या उम्मीदें हैं जो महिलाएं चाहती हैं कि सरकार उनकी पूरी करे। अ, नमस्ते आंटी, आप क्या चाहती हैं? आप एक महिला हैं, आप अ, क्या चाहेंगी कि सरकार आपकी क्या क्या उम्मीदें हैं, सरकार आपके लिए क्या क्या करे, आप हमें ये बताइए।
देखो अभी मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैं कुछ नहीं कह सकते। और सरकार को जो समझ में आए सो करे। और का मोती दे तो कुछ भी नहीं रहे, जो देते तो प्रधानन के देते वे खाए पी जाते, हमें लोगों को क्या मिलता। हम तो गरीब लोग ऐसे बैठे रहते, जो मजदूरी कर लें तो खाए लें, नहीं तो बैठे।
अच्छा, पेंशन मिलती है आपको?
नहीं,
नहीं मिलती पेंशन। और ये जो आप कहाँ रहती हैं यहाँ पर?
यहाँ किराए पर।
किराए पे रहती हैं। तो अ, इतनी जो सरकार, दिल्ली सरकार महिलाओं को अ, पेंशन देने वाली दे, दे रही है और अभी अ, एक लाख रुपए उन्होंने घोषणा पत्र में अपने ऐलान किया है, दोनों ही पार्टियों ने, कांग्रेस ने, बीजेपी ने। तो अब आप क्या सोचती हैं, क्या वो अभी तक अगर नहीं आपको पेंशन मिली, आगे आने वाले समय में अगर कोई भी पार्टी चुनाव जीतती है तो क्या आपको अब पेंशन सुविधा मिलेगी या फिर वो उनकी ऐसे ही झूठी बातें हैं?
ऐसा तो मुश्किल विश्वास तो नहीं।
आपको नहीं है विश्वास उनकी एक लाख रुपए वाली बात पर?
नहीं।
बट वो तो दावा कर रहे हैं, राहुल गांधी भी दावा कर रहे हैं कि वो महिलाओं को एक लाख रुपए देंगे।
दावा कर रहे हैं। देखो पहले तो दुनिया कहता है कि हम तुम्हें घी रोटी खवाएँगे, और जब काम निकल जाता तब अपना काम निकाल लेते, फिर लात मार देते।
उज्ज्वला योजना जो चल रही है, आपको पता है उसके बारे में कुछ? उज्ज्वला योजना क्या है?
अब मैं तो तीन तीन सालन से बैठे ऑपरेशन कराए घर में, मेरे को कुछ नहीं पता।
ऑपरेशन किस चीज़ का करवाया आपने?
मैंने पित्त की थैली का।
अच्छा, उसमें भी आयुष्मान कार्ड है और भी जो अस्पतालों में भी काफ़ी सुविधाएं दी जा रही हैं, उसमें आपको लाभ मिला या आपने कैसे ऑपरेशन कराया?
कुछ नहीं, मैंने प्राइवेट कराया था। सर हाँ, सरकारी में गए, उसने करा नहीं मेडिकल, तो फिर दर्द होता तो फिर मैंने करा लिया प्राइवेट।
प्राइवेट कराया। सरकारी अस्पतालों में भी जाती हैं आप, यहाँ गई होंगी इलाज के लिए, सरकारी अस्पतालों की क्या कंडीशन है आज के समय में?
वैसे अब तो ठीक लग रही।
साफ सफाई है, डॉक्टर्स हैं वहाँ, इलाज कैसा है सरकारी अस्पताल में?
अब हमारी समस्या से तो सही कर रहे हैं इलाज।
और प्राइवेट में आपको कितना खर्चा हुआ?
प्राइवेट में कम से कम आ जाए चालीस पचास हज़ार।
चालीस पचास हज़ार आपको प्राइवेट में खर्चा हुआ। और अब उज्ज्वला के तहत मैं आपको बताती हूँ कि आपको गैस सिलेंडर मुफ्त अ, मिलेगा या महिलाओं को देंगे वो, आपको ऐसा कुछ सुविधा हुई?
हाँ हाँ हाँ।
मिला है आपको?
हम गैस ये समझ लो ये तो एक साल हो गई।
कब से मिलना शुरू हुआ है आपको गैस सिलेंडर मुफ्त? एक साल हो गया।
हाँ ये जैसे पहले जब शुरुआत थी तो नहीं एक साल नहीं तीन साल हो गए।
अच्छा।
तो मेरी बेटी ने यहाँ फार्म भराया, फिर नई साल भर आया, फिर मैंने दूसरी साल जब ऑपरेशन कराया फिर मैंने फार्म भरो। फिर ये हमारे यहाँ पर यहाँ इनने सबने कोशिश करके कि ये एक तने मिले। फिर उसने क्या काम करो, गाँव को रो मेरे पति का लगाया आधार कार्ड, कहीं दिल्ली वाले को नहीं मिलता। तो गाँव को पति का लगाया तब मेरा यहाँ लगाया तब मिला।